Credit card क्या होते हैं, कैसे होते हैं, काम कैसे करते हैं, ये credit card कंपनीज पैसे कैसे कमाती हैं, आपके लिए ये credit card अच्छे होंगे या बुरे होंगे और आपको कैसे यूज़ करना चाहिए, आज हम ये सारे टॉपिक इस वीडियो में कवर करेंगे। तो without further ado let's begin. मेरा नाम मोहम्मद Wali Khan है। personal finance और प्रोडक्टिविटी के ऊपर मैं रेगुलर वीडियोस अपलोड करता हूं। अगर आपका इन दोनों टॉपिक्स में इंटरेस्ट है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन भी दबा दें, उससे आपको आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं वो नोटिफिकेशन में मिल जाएंगी। हम एक एग्जाम्पल से देखते हैं कि credit card का फ़ायदा पहले तो क्या है। फ़र्ज़ करें एक स्टूडेंट है जो कि अपने घर से बाहर निकला हुआ है और वो किसी और शहर में जाके पढ़ रहा है। अब उसके पास एक credit card है जो उसके पेरेंट्स ने उसको दिया हुआ है, उसको कहा है कि यार उसको एहतियात से इस्तेमाल करना। अब होता यह है कि वो ड्यूरिंग दिस पेंडेमिक उसको उसका फ़ोन ख़राब हो जाता है, उसको फ़ोन चाहिए होता है या लैपटॉप चाहिए होता है, व्हाटएवर। अब उसको वो लैपटॉप लेना है लेकिन उसके पास पैसे नहीं है और फॉर सम रीज़न उसके फादर भी पैसे भिजवा नहीं सकते उस, उसको उस वक्त। उसके लिए सबसे ईजी ये है कि जो उसको credit card मिला हुआ है वो जाए और मार्केट से credit card खरीद ले, और जब पेमेंट की डेट आएगी आज से लेट से बीस दिन बाद, पच्चीस दिन बाद, पचास दिन बाद, वो उस टाइम पर उस, उस वक्त तक उसके फादर उसके पैसे भेज चुके होंगे और वो लैपटॉप या मोबाइल खरीद चुका होगा। तो ये देखा आपने कि इतना आसान हो जाता है आपको credit card अगर आपके हाथ में है तो आपको बहुत सारे ज़िंदगी में डिसीजंस लेना और उनको अप्रोप्रिएटली एग्जीक्यूट करना। बेसिकली इसको देखें तो ये एक मिनी लोन है। आपको लोन, लेकिन आपको अलग से कोई अप्लाई नहीं करना पड़ेगा, आप सिर्फ जाएं और इसको स्वैप करें credit card को, या आप ऑनलाइन खरीदना खरीदें, ना आपसे कोई क्रेडिट हिस्ट्री पूछेगा, कुछ भी नहीं कोई पूछेगा और आपका ये एग्जीक्यूशन हो जाएगी। आपको बस बीस दिन बाद, पचास दिन बाद जब भी होगा वो पैसे देने होंगे। इसमें credit card क्या होते हैं, debit card क्या होते हैं, मैंने इस पर एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, अगर आपको वो देखना है कि इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है तो उस वीडियो में देख सकते हैं। लेकिन हम आज इस बारे में नहीं बात करेंगे कि debit card और credit card में क्या फ़र्क है। हम बात करेंगे कि credit card के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं और ये जो कंपनीज हैं ये कैसे पैसे कमाती हैं। अब आप देखें इसके अंदर जो कंपनीज हैं, जो credit card की पेरेंट कंपनीज हैं, यानी कि मैं बैंक्स की बात नहीं कर रहा अभी, क्योंकि बैंक्स तो credit card प्रोवाइड करते हैं, लेकिन बेसिकली तीन चार कंपनीज हैं जो दुनिया में चल रही हैं। अगर आप बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज की बात करेंगे तो उसमें मास्टर कार्ड है, वीजा कार्ड है या एमेक्स है, अमेरिकन एक्सप्रेस। अमेरिकन एक्सप्रेस इतना यूज नहीं होता आउट ऑफ अमेरिका, इसलिए हम उसकी बात नहीं करते, लेकिन मास्टर कार्ड और वीजा कार्ड की बात करें तो ये दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर कंपनीज हैं। इनफैक्ट इतनी सिमिलर है कि अगर आप इनके आज जाके स्टॉक एक्सचेंज में इनके जो जो ग्राफ्स हैं वो देखें पिछले दस लेट से दो तीन साल के, एग्जैक्टली एक दूसरे को फॉलो कर रहे हैं। प्राइस डिफरेंस है दोनों के स्टॉक्स के अंदर, लेकिन फॉलो का जो इन, इनका जो ट्रेंड है वो बिल्कुल सेम है। तो उसमें आप देखेंगे कि वीजा कार्ड और मास्टर कार्ड के जो जो नंबर्स हैं ऑलमोस्ट सेम ही है। वीजा कार्ड या मास्टर कार्ड जो बैक एंड सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करती हैं। इसके अंदर आप देखें अगर आपका कोई भी आप किसी भी रिटेलर के पास जाते हैं तो उसमें आप कार्ड स्वाइप करते हैं। तो आपको लेट से लेट से Pakistan में अगर आप हैं तो आप लेट से हबीब बैंक का credit card यूज़ करें। वो जो credit card आप स्वाइप करेंगे, वो हबीब बैंक का credit card तो as a as a marketing Habib bank का credit card है। लेकिन जो बैक एंड सर्विसेज हैं, या तो वो वीजा की होंगी या मास्टर कार्ड की होंगी। तो वो पीछे से कनेक्टिविटी आपको ये दोनों मेजर कंपनीज दे रही होंगी Pakistan के अंदर या कहीं भी दुनिया में। इसी वजह से जो ये जो कार्ड्स हैं, ये इंटरनेशनली बड़े आराम से यूज हो जाते हैं। सिर्फ आपको जो बैंक्स के अंदर चार्जेस पड़ते हैं, उनके कन्वर्जन चार्जेस पड़ते हैं या उनकी जो अलग से फीस होती है बैंक की, वो बैंक लेता है, ये कंपनीज नहीं लेती हैं। ये कंपनीज तो आपको एक सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं जो कि बैंक इनकी सर्विस की कॉस्ट बियर कर रहा होता है। तो बेसिकली ये कंपनीज आपको समझ लें कि ये जब भी आप ट्रांजैक्शन करते हैं, चाहे इसका फिक्स कॉस्ट हो या परसेंटेज हो, ये उस बैंक से चार्ज कर लेंगी अपने पैसे। अब बात करते हैं ये जो बैंक्स होते हैं ये कैसे पैसे बनाते हैं। ये बैंक्स बेसिकली एक तो ये कि ईयरली चार्जेस लेते हैं, बहुत सारे credit card के ईयरली चार्जेस होते हैं। इसके अलावा अगर आप credit card के पैसे पे नहीं करते टाइम पर तो उसकी लेट फीस होती है, उसके चार्जेस होते हैं। इसके अलावा ये कि ये अगर आप कैश विड्रॉल करते हैं, जो कि बड़ा खतरनाक है, कभी भी नहीं करना चाहिए credit card से कैश विड्रॉल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगर आप कैश विड्रॉल करते हैं तो ये उसके ऊपर चार्जिंग करते हैं, उस पर तो बहुत खतरनाक किस्म का इंटरेस्ट भी लगाते हैं और उसके ऊपर चार्ज भी करते हैं। तो कभी भी, अच्छा बाय the way मैं इसमें एक टिप दूं आपको, ये मेरे एक दोस्त के साथ हुआ था। आप कभी भी credit card और debit card की पिन सेम ना रखें। हुआ ये था कि मेरा एक दोस्त है, वो उन्होंने जो है अपने credit card और debit card उनकी जेब में था, उनके वॉलेट में था, वो credit card से अपने पैसे निकालने गए और जब एटीएम मशीन में उन्होंने अपना credit card डाला तो वो credit card डाल दिया, बेसिकली atm card नहीं डाला, और पिन दोनों की सेम थी। जब पिन डाला तो उन्होंने थोड़ा सा मेन्यू में फर्क था, लेकिन उनके पैसे निकल आए। अब आप सोचें, उन्होंने इतनी बड़ी गलती करी कि credit card डाला, एक तो वो देखा नहीं, कभी कभी होता है ना कि सेम डिजाइन के credit card और debit card होते हैं, तो उन्होंने वो उनको पता नहीं चला और उन्होंने जब पैसे निकाले और जब बाद में एसएमएस आया तो उनको पता चला कि उनके साथ हो क्या गया। तो आप कभी भी दोनों credit card या debit card की पिन सेम ना रखें, और अगर रख रहे हैं अपनी जेब में तो अलग अलग किसी तरह उसको डिस्टिंग्विश करें। गलती से भी credit card को एटीएम में ना डालें, क्योंकि उनकी जो फीसेस होती हैं, जो कैश विड्रॉल की फीस होती है credit card के ऊपर, वो बहुत ज्यादा होती है। जो सबसे बड़ा रेवेन्यू स्ट्रीम है, आपको पता है credit card की कंपनीज का जो सबसे बड़ा रेवेन्यू स्ट्रीम है वो किस तरह पैसे कमाते हैं? आपको सुन के हैरानगी होगी कि सबसे बड़ा जो उनका रेवेन्यू स्ट्रीम है वो स्टूपिडिटी है लोगों की। वो स्टूपिडिटी से कमाते हैं। उनको पता है कि भाई इनको credit card दिया हुआ है, ये गलतियां करेंगे और हमें पैसे मिलेंगे। तीस परसेंट से चालीस परसेंट का एनुअलाइज इंटरेस्ट लगता है credit card के ऊपर अगर आप लेट लेट पेमेंट करते हैं। इसीलिए फोरम्स के ऊपर ऊपर जाकर आपको पता चलेगा, लोग बहुत सारे कहते हैं credit card बिल्कुल भी ना लो, इसको एक्टिवेट अगर गलती से आ भी जाता है तो एक्टिवेट ना कराओ और ये और वो। But you know these people are actually dumb. उनको पता नहीं है कि काम कैसे करना है, उनको पता नहीं है कि अपने पैसों को कैसे मैनेज करना है, अपने ऊपर कंट्रोल नहीं होता लोगों को। तो इस वजह से वो लोग गलतियां करते हैं, वरना credit card एक इतना ज़बरदस्त टूल है कि आपको मैं बता नहीं सकता हूँ। इसके अंदर आपके पास मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर आप पता नहीं इस वीडियो से पहले आएगी या बाद में आएगी, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि मैंने अपनी गाड़ी खरीदी थी credit card के ऊपर और मैंने उसको दो महीने के अंदर पे ऑफ किया था विदाउट एनी एक्स्ट्रा इंटरेस्ट, और मैंने उस पर तकरीबन दो हज़ार दिरहम credit card कंपनी से ले भी लिए थे और बगैर लोन के मैंने गाड़ी खरीद ली थी। ये बात, और दूसरी बात यह कि मैं सोच रहा हूँ, आप मुझे बताएं, मैं credit card के ऊपर एक ऐसी वीडियो बनाना चाहता था कि मैं बताऊं कि मैंने बारह साल से मैं यूएई के अंदर हूँ। अगर आप कहते हैं तो कमेंट के अंदर बताएं मुझको, आप गेस करें कि मैंने आज तक credit card से कितने पैसे कमाए, यानी कि मैंने सिर्फ खर्चा करके credit card से कितने पैसे बना लिए। आप मुझे कमेंट में बताएं, गेस करें कि क्या, क्या अमाउंट हो सकती है। आम, तो मैं ये कहता हूं कि credit card बहुत अच्छी एक इंस्ट्रूमेंट है, बहुत अच्छा इंस्ट्रूमेंट है आ, आपकी मनी मैनेजमेंट का। लेकिन अगर किसी को अपने ऊपर कंट्रोल नहीं है तो उससे बड़ा लूज़र कोई नहीं होगा जिस जिसने credit card के ऊपर लोन लेकर या credit card के ऊपर खर्चा करके उसको पे ऑफ सही टाइम पे नहीं किया। अच्छा, अगर हम बात करें कि credit card सबसे पहले आपके पास आएगा कैसे, तो credit card आपको इंपॉर्टेंट ये है कि credit card आप लें ज़रूर, अप्लाई ज़रूर करें। अप्लाई आप थ्रू बैंक करेंगे, आपकी एक पर्सनल हिस्ट्री होगी जो मेंटेन हो रही होगी एक सेंट्रल डेटाबेस में गवर्नमेंट के पास, चाहे वो पाकिस्तानी गवर्नमेंट हो, चाहे यूएई गवर्नमेंट हो, चाहे कहीं भी दुनिया में हो, आपकी या वेस्टर्न वर्ल्ड में उसको क्रेडिट स्कोर कहते हैं। तो क्रेडिट स्कोर आपका मेंटेन हो रहा होगा, आ, आप उसकी बेसिस के ऊपर credit card अप्लाई कर सकते हैं। आपको कौन सा credit card देना है, आपको कौन कितनी लिमिट देनी है credit card की, आपकी क्या टर्म्स एंड कंडीशन होंगी, ये बहुत सारी चीज़ें होंगी जो एक credit card मिलते वक्त आपके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका क्रेडिट स्कोर कैसा है, फिर ये कि आपका बैंक कैसा है, आपको क्या ऑफर कर रहा है उस टाइम पर। इस तरह की बहुत सारे इफ्स एंड बट्स हैं जिसकी बेसिस के ऊपर आपको credit card मिल सकता है। इसमें यह भी चीज़ होती है कि आपकी लेट से सैलरी कितनी है, उसी हिसाब से क्रेडिट लिमिट देते हैं। फिर जैसे जैसे आपका टाइम गुजरता है वो क्रेडिट लिमिट इंक्रीज भी कर देते हैं बैंक वाले। तो आपको बहुत विजिलेंट रहना पड़ता है बैंक के साथ कि कैसे आपको credit card मिल रहा है और क्या उसकी टर्म्स एंड कंडीशन है। Credit card को जैसे मैंने कहा कि मैंने बड़े फ़ायदे उठाए और ऐसा एज मैंने एज इससे पहले मैंने कहा कि मुझे बताएं कि मैंने कितना ऑलमोस्ट अभी तक इससे कमा लिया होगा पिछले बारह सालों में। लेकिन आपको मैं बताऊं ओवरऑल अगर मैं गिनवाना शुरू करूं आपको कि क्या-क्या इसके फ़ायदे हो सकते हैं, सबसे पहला फ़ायदा कि आपके पास अभी पैसे नहीं है और आप कोई चीज़ भी खरीद सकते हैं। ये सबसे बड़ा फ़ायदा भी है और ये सबसे बड़ा नुकसान भी है। नुकसान के बारे, ये नुकसान क्यों है, ये नुकसान मैं आपको आगे जाके बताऊंगा इस वीडियो के दूसरे सेक्शन के अंदर जब हम बात करेंगे credit card के मसले क्या हो सकते हैं। लेकिन ये एक फ़ायदा है, अगर आप समझें उसको फ़ायदा कि आपके पास अगर अभी कैश फ्लो का प्रॉब्लम है तो आप एक चीज़ ले सकते हैं। दूसरा ये कि इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता, credit card के ऊपर अगर आप कोई पेमेंट करते हैं या ट्रांजैक्शन करते हैं उसके लिए आप अगर आपने इंश्योरेंस ली हुई है या नहीं ली हुई है, इन एनी केस आप इंश्योर्ड होते हैं, आपके पैसे जेब से नहीं जाते। फर्ज करें आप और बहुत सारी कंपनीज तो कहती हैं कि आपको credit card यूज़ करना ही करना है लाजमी। Rent a car companies credit card के बगैर काम नहीं करती हैं, क्योंकि लेट से आप बात करें, आपने कोई इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन की और उसके अंदर वो आ, आ, वो फर्ज करें वो गलत हो गई, या किसी ने आपके बिहाफ पर आपका हैक करके credit card इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर ली, तो वो पैसे आपको वापस मिल जाएंगे। प्लस ये कि वो पैसों का बिल आपके पास एक डेढ़ महीने में जनरेट होगा। लेकिन अगर debit card के ऊपर आपने यही काम किया तो वो तो फौरन एक तो पैसे आपके बैंक से निकल जाएंगे, और अगर वो वापस आने भी होंगे तो उसमें इतना टाइम लगेगा कि आपके पास आपके अपने पैसे नहीं होंगे। तो इसलिए जब भी ऑनलाइन काम करें हमेशा credit card यूज करें, बहुत जबरदस्त चीज है रिस्क अवर्स करने के लिए। इसके अलावा जो एक पॉपुलर चीज़ है, credit card क्यों यूज़ करते हैं लोग, लोग कैशबैक के लिए यूज़ करते हैं, लोगों को वाउचर्स मिलते हैं, लोगों को इंश्योरेंस कभी कभी फ्री में मिल जाती है, लोगों को एयरपोर्ट लाउंजेस मिलते हैं। आप, आपकी सोच होगी कि मैं जब भी दुबई में मैं ट्रैवल करता था, अब तो खैर पेंडेमिक है, अल्लाह करे ये जल्दी ख़त्म हो बीमारी, लेकिन पेंडेमिक में जब, पेंडेमिक से पहले जब हम लोग ट्रैवल करते थे तो उसके अंदर आप आराम से master card, Visa card, depending on क्या ऑफर चल रही है, उसके ऊपर आप फ्री में एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस करते थे। एयरपोर्ट लाउंज का एक्सेस बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होता है। अगर आपके पास ले ओवर ज़्यादा हो या आपको आपको जल्दी जाना हो या आपके पास टाइम ना हो या आपको नींद आ रही हो, सोना हो, तो ये सारी चीज़ें एयरपोर्ट लाउंज में बहुत मज़े से हो जाती हैं, फ्री में हो जाती हैं थ्रू credit card. क्योंकि वीज़ा कार्ड और मास्टर कार्ड की अलग अलग प्रमोशन चल रही होती हैं, तो ये डिपेंडिंग कि कौन से एयरपोर्ट पर जा रहे हैं, आपको ये फ़ायदा होता है इसके अंदर। इसके अलावा मैंने एक वीडियो बनाई थी बीसी के ऊपर, जिसको हम Pakistan में कमेटी भी कहते हैं और बैलेट कमेटी बेसिकली इसका एब्रीविएशन है, जो कि मैं बिल्कुल सख्त मुखालिफ हूँ इस चीज़ का। आप अगर आपको कैपिटल रेज करना है और दो तीन महीने के लिए आपको within two two three months आपको ये कैपिटल चाहिए, तो आप बेसिकली बीसी डाल डालने के बजाय आप credit card यूज़ कर लें और उसके अंदर कुछ मनी मैनेजमेंट कर लें, वरना बीसी तो आप बिल्कुल भी यूज़ ना करें। बीसी एक ऐसी चीज़ है जो मैंने इसमें वीडियो में जो बात की थी कि इसके अंदर ना कुछ आपको पता होता है कि किसके साथ आप काम कर रहे हैं, पता भी हो तो उसके अंदर कभी कोई बंदा डिफॉल्ट कर जाए या कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो बीसी ना यूज़ करें, बजाय इसके बीसी यूज़ करने के। अगर शॉर्ट टर्म में पैसे चाहिए तो credit card यूज़ कर लें, पैसों के लिए नहीं, जो चीज़ खरीदनी है उसके लिए। क्रेडिट credit card से कभी भी कैश विड्रॉल नहीं होता है, होना नहीं चाहिए, वरना बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ता है। इसके अलावा credit card में कभी कभी आपको मिलता है तो वन टाइम बोनस मिलता है। बहुत सारे credit card होते हैं जो आपको टू स्टार्ट विद आपको पैसे दे देते हैं। अभी मशरिक का मैंने एक वीडियो भी बनाई थी बाय the way, और मैंने मशरिक कार्ड जो यूएई के अंदर मैं यूज़ कर रहा हूँ, इसके अंदर ज्वाइनिंग बोनस दिया था उन्होंने फाइव हंड्रेड दिरहम्स का, तो फ्री मनी था भाई, कोई मसला ही नहीं था, आपको पैसे मिल रहे हैं credit card यूज़ करने के, पाँच सौ दिरहम उन्होंने दे दिए थे, नथिंग लाइक it, ठीक है ना। शायद अभी भी स्कीम चल रही है, आप चेक कर लें इसको जाकर। इसके अलावा जैसे मैंने पहले कहा था कि आपके पास टाइम मिलता है इसके अंदर किसी भी चीज़ को खरीद के पैसे पे करने का, तो इसमें अराउंड फिफ्टीन टू सिक्सटी डेज का टाइम, फिफ्टीन टू फिफ्टी डेज का टाइम होता है। मैंने एक एक वीडियो बनाई है गाड़ी के ऊपर कि किस तरह मैंने गाड़ी खरीदी थी, आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। इसके अलावा ये कि आप मुझे बताइएगा कि जो है ना किस तरह से आप लोग फ़ायदा उठाते हैं, या आपको पता है कि ग्रेस पीरियड किस तरह काम करता है, मतलब आपको 15 टू 50 डेज़ का जो पीरियड मिल रहा है उसको किस तरह से बेस्ट यूटिलाइज करना है। अगर आपको नहीं पता तो प्लीज़ कमेंट में लिखें, मुझे बताएं, मैं आपको अलग से उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा उसके बारे में। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि credit card अपार्ट फ्रॉम अगर आपको फर्ज करें credit card यूज़ नहीं भी करना, आपने सोच लिया credit card यूज़ नहीं करना, लेकिन आप फिर भी credit card यूज़ करें क्योंकि आपकी क्रेडिट प्रोफाइल बन रही होती है। वंस क्रेडिट, ये खास तौर पे वेस्टर्न कंट्रीज में लाजमी आपको credit card यूज़ करना चाहिए। उससे आपकी, जब आप credit card यूज़ करते हैं और फुल पेमेंट करते हैं तो आपकी हिस्ट्री बनना शुरू हो जाती है। अदरवाइज कोई नया बंदा होगा तो उसकी क्रेडिट हिस्ट्री बनना इतना आसान नहीं है, उसको मॉर्गेज पे जाना इतना आसान नहीं है। तो बेहतर ये है कि अगर आप credit card से स्टार्ट करें, थोड़े बहुत पैसे खर्च करें और उसके बाद उसको फुल पेमेंट कर दिया करें तो आपकी क्रेडिट प्रोफाइल बनेगी और उसमें बहुत अच्छा आपका जो क्रेडिट स्कोर होगा उसमें बड़ा फर्क पड़ेगा। अच्छा, अगर हम बात करें कि credit card को सेलेक्ट करते वक्त क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए, तो उसके अंदर आप देखें कि credit card क्या रिवॉर्ड्स दे रहे हैं। अच्छा, उसमें यह कि आपको उन रिवॉर्ड्स का फ़ायदा भी है कि नहीं है। कुछ credit cards ऐसे होते हैं जो कि ऐसी जगहों पे यूज़ हो रहे होते हैं उनके रिवॉर्ड्स कि आपको फ़ायदा ही नहीं है। फ़र्ज़ करें आ, मैं यूएई की बात करूं तो यूएई के अंदर एडीसीबी के कुछ कार्ड्स हैं जो कि इतिहाद का आपको माइल्स दे रहे होते हैं। अब मैं कभी आज तक अबू धाबी से फ्लाई नहीं किया, तो मुझे फ़ायदा क्या कि मुझे इतिहाद के डबल माइल्स भी मिल जाएं compare to someone credit card company which gives Emirates miles. मतलब मुझे एमिरेट्स माइल्स मिल रहे हैं और इतिहाद के मुझे डबल माइल्स मिल रहे हैं, तो डबल माइल्स का फायदा कि जब मैं ट्रैवल ही नहीं करना है, मुझे पता है। अगर मैं ट्रैवल करूंगा भी तो उसके लिए अगेन उसको कहते हैं ना पेनी वाइज और पाउंड फूलिश, कि मैं सिर्फ इसलिए कि मुझे अपने इतिहाद के पॉइंट्स यूज करने हैं, मैं दुबई से दुबई से अबू धाबी जाऊं just to use those point, और मैं उसमें पेट्रोल ज़ाया करूं, टैक्सी का खर्चा ज़ाया करूं, टाइम ज़ाया करूं, सब कुछ ज़ाया करूं, सिर्फ इसलिए कि मुझे वो अपने जो कार्ड के माइल्स हैं वो यूज़ करने हैं। तो इसलिए उन चीज़ों को देखें जिसके अंदर आपको माइल्स मिल रहे हैं या पॉइंट्स मिल रहे हैं और उनमें आप यूज़ भी कर सकते हैं, जो बहुत इजीली एक्सेसिबल है। मैं कहूँगा जो सबसे अच्छा यूज़ होता है वो ग्रोसरी पे होता है। अगर आपको कोई कार्ड ग्रोसरी के लिए बेस्ट ऑप्शन दे रहा है तो आप वो ले लें। इसके अलावा ये कि एनुअल फीस नहीं होनी चाहिए credit cards के ऊपर, अगर है तो उसको आप वेव ऑफ करवाएं, अगर नहीं करवा करवा पा रहे तो आप फिर वो कार्ड ना लें। और अगर इवेंचुअली आपको कार्ड लेना है फॉर सम रीजन तो आप उसके एडवांटेजेस वे करें कि वाकई उसमें फ़ायदा हो रहा है, आपको उस कार्ड का इतना फ़ायदा हो रहा है कि उसके 500, 600, 700 दिरहम या Pakistan के अंदर दस हज़ार रुपये भी कभी कभी होते हैं उसके आ, उसकी फ़ीस होती है credit card की एनुअल, उसका इज it worth it कि आप इतने पैसे उसमें एनुअल फीस में खर्च करें। इसके अलावा credit card के जो भी स्पेंडिंग टीयर्स होते हैं वो ज़रूर देखें, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो फाइन प्रिंट्स नहीं बताती और ये नहीं बताती कि फ़र्ज़ करें आपके बीस हज़ार दिरहम खर्च करेंगे तब आपको जाके ये दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा। तो इस तरह की चीज़ें कभी भी नहीं बताती हैं। तो जब वो आपको नहीं पता होगा तो आप फ़र्ज़ करें आप आपने आपको पता है यार ये मुझे दो परसेंट कैशबैक मिल जाएगा या तीन परसेंट कैशबैक मिल जाएगा, आपने उस पर पाँच हज़ार रुपये खर्च दिरहम खर्च कर दिया। अब जब वो खर्च कर दिए तो आपको बाद में पता चला कि नहीं यार ये तो कैशबैक ही नहीं आया। उसका रीज़न ये था कि उसके जो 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 उसका टीयर्स है आप उसमें पहुंचे ही नहीं थे। वो credit card ने फाइन प्रिंट में ये लिखा हुआ था कि बीस हज़ार दिरहम जब खर्च करेंगे जब आपको ये थ्री परसेंट मिलेगा। तो आपको ये मेक श्योर करना है कि आपको ये चीज़ें पता हो before going for a credit card. इसके अलावा अगर फॉर सम रीजन आपके पास एम एक्स आज आ रहा है, अमेरिकन एक्सप्रेस आ रहा है और आप जिस कंट्री के अंदर हैं वहाँ अमेरिकन एक्सप्रेस नहीं यूज़ होता या ज़्यादातर यूज़ नहीं होता तो फ़ायदा नहीं है। मेक श्योर करें जो आपका कार्ड का जो जो ब्रांड है वो उस जगह पे यूज़ हो रही हो जहां पर आपको यूज़ करना है उसको, अदरवाइज आपका कितना भी अच्छा कार्ड हो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि ऑल्दो के मास्टर कार्ड और वीज़ा कार्ड दोनों एक साथ हर जगह यूज़ हो रहे होते हैं, लेकिन जैसे मैंने बताया ना कि कभी कभी आपका मास्टर कार्ड एयर, किसी एयरपोर्ट पे यूज़ होता है, कभी कभी वीज़ा कार्ड किसी एयरपोर्ट पे यूज़ होता है, तो इन चीज़ों को वे करना चाहिए कि आपको हो सकता है पॉसिबिलिटी है कि आपको दो कॉम्बिनेशंस होने चाहिए, कभी एक मास्टर कार्ड हो एक वीज़ा कार्ड हो, ताकि जहां जो चीज़ चल रही हो आप वो वहां पर चला दें उसको। तो ये हो गया आपका credit card का सिलेक्शन का तरीका। अब आते हैं सबसे मज़ेदार चीज़ के ऊपर कि आपको credit card कब यूज़ नहीं करना चाहिए। ये तो मैंने सारी अच्छी अच्छी चीज़ें बता दी ना आपको कि credit card के फ़ायदे क्या होते हैं और किस तरह से आप उसका फ़ायदा ले सकते हैं, लेकिन at the same time I know बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको credit card नहीं यूज़ करना चाहिए, जिनको credit card अप्लाई ही नहीं करना चाहिए और जिनको credit card अगर यूज़ कर रहे हैं तो बहुत ध्यान देना चाहिए। तो आप सबसे पहले तो अगर आप पूरा पेमेंट नहीं कर सकते महीने के एंड पे, डेढ़ महीने के एंड पे, तो आप छुएं भी नहीं credit card को। इससे बड़ा कैंसर कोई नहीं है credit card से अगर आपके पास ये हैबिट नहीं है, सही है ना। सेकंड पॉइंट ये है कि अगर आपका कोई credit card अ, किसी भी जगह पर यूज करते हुए एक्स्ट्रा चार्ज कर रहा है, credit card तो चार्ज नहीं करेगा लेकिन वो वेंडर चार्ज करेगा, अगर ऐसे ऐसी बात है कि कहीं पर वो एक्स्ट्रा चार्जिंग हो रही है दो परसेंट ढाई परसेंट की जो भी है, कभी भी credit card यूज ना करें वहां पर। अच्छा, इसके अलावा अगर अगेन मैंने जैसे पहले बोला था कि एनुअल फीस को देख लें, अगर एनुअल फीस ना यूज करें वो credit card जिसमें एनुअल फीस चार्ज हो रही है, अगर आपको यूज करना ही है तो फिर देखें कि जो है ना उसकी, उसके एडवांटेजेस हैं उस एनुअल फीस के या नहीं है, तो मेक श्योर करें कि एनुअल फीस वाले credit card को ना यूज करें। इसके अलावा अगर आप सबसे पहले तो ये कि अगर कोई भी खर्चा कर रहे हैं तो वो देखें कि वाकई खर्चा खर्चे के लिए कर रहे हैं या इसलिए कर रहे हैं कि credit card के माइल्स बन जाएंगे। अब फर्ज करें एक हज़ार दिरहम की कोई चीज़ है, उस पर सेल लग गई, सेवन फिफ्टी दिरहम की हो गई। अब आप कह रहे हैं सेवन फिफ्टी दिरहम की जब मैं खरीदूंगा तो ढाई परसेंट मुझे credit card का कैशबैक भी मिल जाएगा, तो और सस्ती हो गई। लेकिन आप मुझे बताएं कि अगर वो थाउजेंड दिरहम की सही नहीं थी वो चीज़, तो साढ़े सात सौ दिरहम की ठीक हो गई वो चीज़ आपके लिए। जब आपको वो लेनी ही नहीं है तो why why to go for it. तो फिर इस पॉइंट पर आप देखें कि credit card को यूज करते हुए आप सोचें कि सिर्फ इसलिए कि आपको थोड़े बहुत पैसे मिल रहे हैं एक्स्ट्रा, आप बिल्कुल भी credit card यूज ना करें। Credit card जब यूज करें जब आपको हंड्रेड परसेंट है कि आपको वो चीज़ कैश पे भी होगी तो आप खरीद लेंगे। एक लास्ट पॉइंट, credit card को कभी भी किसी भी चीज़ की डाउन पेमेंट में यूज ना करें। मैंने एग्जांपल दी थी गाड़ी के अंदर कि मैंने गाड़ी के अंदर कैश पेमेंट के साथ credit card यूज किया था, that is acceptable. लेकिन अगर आप फर्ज करें मेरे पास डाउन पेमेंट के पैसे नहीं है और मुझे बैंक से गाड़ी भी चाहिए, तो मैं जो डाउन पेमेंट के पैसे हैं वो credit card से पे कर दूं और फिर जो बाकी के पैसे हैं वो गाड़ी को मैं लोन करवा लूँ, तो वो महीने के इंस्टॉलमेंट चाहिए। तो आप डबल लोन ले रहे हैं, आप गाड़ी के ऊपर एक ही चीज़ के ऊपर डबल लोन लेना बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। आप हर सूरत में ऐसा ना करें कि आप गाड़ी ले रहे हैं, गाड़ी को की डाउन पेमेंट लेट से ट्वेंटी परसेंट की credit card पे कर रहे हैं और बाकी के पैसे एटी परसेंट जो है ना वो किस्तों किस्तों पे बना लेते हैं उसको, तो वो बेसिकली पैसे तो आपको पे करने हैं इवेंचुअली, और उसको ज़्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे क्योंकि credit card की अगर आप लेट पेमेंट कर रहे होंगे वो तो और ख़तरनाक है। तो इस कंडीशन में या किसी भी तरह की डाउन पेमेंट की कंडीशन में जो आप डबल लोन ले रहे हो, आप कभी भी डबल लोन पे credit card पे खासतौर पे ना करें, सही है ना। प्लीज़ let me know कैसी लगी वीडियो आपको। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें चैनल को। Thanks a lot, bye bye.